Assalaam o Alaikum everyone, welcome to my channel, welcome to another vlog. आज के व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूंगी अपनी आफ्टरनून टू night routine के जो दिन का ये वाला टाइम है हम लोग किस तरह स्पेंड करते हैं। मोस्ट ऑफ मोस्टली यही होता है कि हम लोग uh, मैं एक बारह एक बजे के दौरान कुकिंग वगैरह करके फ़ारिग हो जाती हूँ, लेकिन आज कुछ कुकिंग लेट होगी बिकॉज़ मुझे बनानी थी कढ़ी और घर में दही नहीं था और हस्बैंड को मैंने दही लेने भेजा तो काफ़ी टाइम लग गया था, इस वजह से फिर थोड़ा खाना लेट हो गया। बच्चे स्कूल से आए थे, मैंने उनको शामी कबाब के साथ रोटी बना के दे दी थी, मैंने भी वही खा ली थी, तो कढ़ी मैं बना रही हूँ उसके बाद। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले एक पैन में ले लिया है प्याज, छोटे साइज़ की प्याज मैंने ली है और थोड़ा सा मैंने लहसुन बस रफली काट के मैंने उसको रख लिया है और मैं इसमें ऑयल में डाल के सोते करूँगी। और जब कढ़ी बनेगी, क्योंकि कढ़ी को तकरीबन मैं एक घंटे के लिए बनाऊँगी हल्की आंच पे, तो जैसे जैसे वो बनेगी तो लहसुन भी साथ बीच में लाइक बिल्कुल पक जाएगा और घुल जाएगा। तो इस वजह से हमें इसको इतना, अगर आपके पास इसकी पेस्ट है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने बस जल्दी जल्दी में ये काम किया और अपनी आसानी के लिए मैंने इसको ऐसे ही डाल लिया था। तो खैर यहाँ पर हमने हल्का सा प्याज को और लहसुन को सोते करना है, बहुत ज़्यादा हमने इसको कलर नहीं चेंज करना क्योंकि कढ़ी इससे ये है कि ब्लैक ब्लैक बनेगी, मतलब ब्राउन ब्राउन बनेगी। तो उसमें उसके बाद आपने इसमें डालने हैं मसाले, बहुत बेसिक मसाले हैं। नमक डाला है, सुर्ख मिर्च डाली है और थोड़ी सी हल्दी डाली है और ग्रीन चिली मैंने सीज़र के साथ उसी वक्त काट के फ्रेशली बारीक बारीक वो डाली है। थोड़ा सा मसाले को बस हम भुनाई करेंगे हल्की आंच पे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दही और बेसन का जो मिक्सचर हम बनाएंगे वो। अच्छा, यहाँ पर मैं सिर्फ हम दोनों के लिए कढ़ी बना रही हूँ क्योंकि बच्चे तो बिल्कुल भी ये पसंद नहीं करते और बस मेरा और हस्बैंड का खाने का मूड था और ये दो टाइम के लिए हम बनाएंगे, दो से तीन टाइम के लिए, और तो इस वजह से मैंने इसको बहुत कम बनाया है, तो आप भी उसी हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आधा किलो, तकरीबन आधा किलो से थोड़ा कम ही मैंने दही डाला था और बेसन जो है वो मैंने डाले थे चार चम्मच, जो हमारे टेबल स्पून होते हैं भर भर कर, ठीक है, वो आपने डाल लेने हैं और इसको अच्छा सा इसका एक स्लरी सी बना लेनी है मिक्स करके पानी डाल के। और पानी आप इसमें खुला डालेंगे, वैसे तो ब्लेंडर में मैंने थोड़ा पानी डाला था कि बस अच्छे से ये मिक्स हो जाए, लेकिन उसके बाद जब मैं इसको कढ़ाई में शिफ्ट करूँगी तो फिर मैं इसमें थोड़ा और पानी डाल दूँगी ताकि खुले पानी में अच्छे से ये बन सके। रेसिपी शेयर करने का मकसद ये है कि हो सकता है कि कोई ऐसे ऐसा पर्सन भी हो जो मेरी ये वीडियो देखे और उसको कढ़ी नहीं बनानी आती हो, तो बहुत बेसिक है ये। और जो मैंने आपको क्वांटिटी बताई है, अगर आपने इससे ज़्यादा बनानी है तो आप फिर बेसन और दही की मिकदार आप उससे ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो मैंने भी आ, सीखी थी, मुझे ये बनानी बिल्कुल भी नहीं आती थी और मैंने एक दफ़ा बनाई तुक्के से <laughs> तो वो बिल्कुल ख़राब हो गई थी। उसके बाद फिर मैंने अपनी मदर से पूछा और अपनी नंद को भी बनाते हुए देखा तो फिर मुझे थोड़ी बहुत तरीका आ गया। तो मैंने अब तीन दफ़ा बना चुकी हूँ घर में।
तो अब ये सही बन जाती है। क्योंकि शादी से पहले तो मैंने कभी कढ़ी को चखा भी नहीं था कि ये कैसी होती है, इसका टेस्ट कैसे होता है। मेरी अम्मी बहुत मशहूर था, बहुत अच्छी बनाती हैं, लेकिन मैं कभी भी नहीं खाती थी, मुझे अच्छी नहीं लगती थी। लेकिन शादी के बाद ऐसा हुआ कि एक दिन घर में कढ़ी बनी, मेरी ननद ने बनाई और मैं कोई एक्सक्यूज़ नहीं दे सकती, देना चाहती थी कि मैंने कढ़ी नहीं खानी। तो मैंने बस कर्टसी में <laughs> खड़ी कढ़ी खाना शुरू की तो मुझे इतनी अच्छी लगी, उन्होंने वो बहुत अच्छी बना दी है। तो फिर मुझे ये कि अब ये थोड़ी पसंद आने लगी। उसके बाद जब भी घर में बनती थी मैं खा लेती थी, लेकिन कभी ख़ुद नहीं बनाई थी। तो फिर जब क्योंकि मेरे हस्बैंड को ये बहुत पसंद है और जब मैंने फिर सोचा कि मुझे भी सीखनी चाहिए, मुझे भी बनानी चाहिए उनके लिए, तो फिर अब ये कि मुझे आ गई है, इसलिए मैं आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ कि जो लोग कढ़ी पसंद करते हैं या जो नई अभी कुकिंग करना सीख रहे हैं, अगर उनको कढ़ी पसंद है तो वो भी फिर बना लें। तो खैर यहाँ पर मैंने इसमें शामिल कर दिया था पानी, और पानी हमने तकरीबन एक डेढ़ किलो इसमें शामिल करेंगे और इसको हल्की आंच में हम पकने देंगे लिड ऊपर रख के, ठीक है। दूसरी साइड पे मैं अब यहाँ पर पकौड़ों की तैयारी कर रही थी। पकौड़े आप किसी भी तरीके से बना सकते हैं और कढ़ी में कुछ लोग कोफ्ते भी डालते हैं, पकौड़े डालते हैं, तो आपकी मर्ज़ी है, जो सब्जियाँ अवेलेबल हों आप उस हिसाब से कर सकते हैं। मुझे पकौड़ों में बेसिक ये तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद है और इनके बगैर मैं पकौड़े सोच भी नहीं सकती। मैंने थोड़ी सी पालक ली है, एक छोटे साइज़ का प्याज लिया है, छोटे साइज़ का मैंने आलू लिया है। उसमें मैं बेसिक मसाले नमक डालूँगी, सुर्ख मिर्च डालूँगी, थोड़ी सी हल्दी डालूँगी, थोड़ा सा गरम मसाला डालूँगी और ज़्यादा सारा इसमें जो होता है धनिया, वो हम डालेंगे। धनिया मुझे पकौड़ों में बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर आप वैसे भी पकौड़े खाएं चाय वगैरह के साथ तो भी, और अगर कढ़ी में भी, तो धनिया मैं बहुत इसमें डालती हूँ। इसके अलावा मैं थोड़ी सी इसमें डालूँगा डालूँगी <laughs> ज़ीरा और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी थोड़ी सी सब्ज़ मिर्च, वो भी मैं बारीक बारीक काट कर इसके अंदर डालूँगी। तो हमारे जो पकौड़ों का मसाला है वो रेडी हो जाएगा। बेसन डालना है, थोड़ा सा पानी डालना है इसमें, ठीक है। पानी अगर आप ना भी डालें तो जब कुकिंग करने लगे, लाइक जब आपने पकौड़े शामिल करने हैं, फ्राई करने लगे हैं, तब भी आप डाल सकते हैं, क्योंकि पकौड़ों के अंदर जो प्याज और आलू होता है ना, वो अपना भी पानी रिलीज़ कर देते हैं। तो इस वजह से आपने पानी बहुत कम डालना है या डालना ही नहीं है। जैसे ही आप फ्राई करने लगें तो थोड़ा सा पानी डाल के उसको अच्छे से मिक्स कर लें और फिर फ्राई कर लें। तो मैंने यहाँ पर अपने अंदाज़े के हिसाब से पानी इसमें शामिल कर लिया था, क्योंकि मुझे पता था कि मैंने इसमें थोड़ा ही पानी डाला है और बस अभी मैं तकरीबन थोड़ी देर में इसको फ्राई कर लूँगी। तो उस हिसाब से मैंने फिर इसमें पानी डाला था, बहुत थोड़ा सा डाला है, आप देख भी सके अभी सकते हैं कि पानी बहुत थोड़ा मैंने डाला है और उसको एक मोटा सा मैंने बना लिया इसका मिक्स मिक्सचर, और इसको मैं बस ढक के रख दूँगी। जब कढ़ी हमारी तकरीबन डन हो जाएगी तो फिर हम पकौड़े फ्राई करके इसमें शामिल कर देंगे।
तो बस इसके बाद मैं चली गई थी नहाने। मैंने सोचा मैं शावर ले लूँ और क्योंकि बच्चे जो हैं वो अपना टीवी वगैरह इंजॉय कर ले, कर रहे थे तो मैंने सोचा कि ये अच्छा टाइम है, शावर ले लूँ। इज़ा जो है इस टाइम सो जाती है दोपहर में, अक्सर ये एक दो तीन बजे के दरमियान इसका टाइम है, ये सो जाती है तो फिर मुझे टाइम मिल जाता है नहाने का। इस जब ये सोती हैं तो फिर ही मैं नहाती हूँ, इनसे पहले मैं मतलब नहा नहीं सकती इनको ऐसे छोड़ के। तो बस मैंने नहाया और उसके बाद मैं फिर आ गई थी। सिचुएशन ये है घर की, अल्हम्दुलिल्लाह एक दफ़ा क्लीनिंग हो जाए तो फिर आलमोस्ट सारा दिन घर क्लीन रहता है। इन केस के बच्चे अपने टॉयज़ वगैरह ना बिखेरे, क्योंकि टॉयज़ का ही ज़्यादातर मैस होता है। मौसम जो है यहाँ पर आज बादल बने हुए हैं और अजीब सा मौसम है, बिल्कुल धूप निकली थी और इस तरह का मौसम जो है ना मुझे बड़ा अजीब स्ट्रेस में <laughs> ले आता है, मुझे अच्छा नहीं लगता। हाँ धूप शूप निकली हो तो मज़ा आता है, इस तरह का जो फोगी सा या बादल बादल बने हो ना, बड़ा अजीब सा मौसम लगता है। खैर तो घर की कुछ ये सिचुएशन है और रूम तो नीट एंड क्लीन है, लेकिन जो लिविंग एरिया है वो बना हुआ है धोबी घाट, क्योंकि अब मैंने बताया बादल बने हुए हैं, मौसम बहुत ख़राब था, तो कपड़े जो हैं वो मैंने यहीं पे फैला लिए थे धोने के बाद। तो क्योंकि घर में हीटर चलता रहता है हर वक्त, तो मैंने कहा कि थोड़े ड्राई हो जाएंगे और बस यहाँ पर कपड़े फैलाए हुए थे। उसके बाद बच्चियाँ जो हैं वो यहाँ पर टीवी देख रही हैं, साथ साथ खेल रही होती हैं, पास हीटर लगा होता है, तो अच्छा इन्वायरमेंट बना होता है हमारे लिविंग एरिया का। और सारा दिन तकरीबन बच्चे यहीं पे टाइम स्पेंड करते हैं, यहीं पे खेलते हैं। इज़ा भी यहीं पर खेलती है, स्पेशली जब ज़ैनब फ़ातिमा आ जाती हैं तो फिर इज़ा जो है वो फिर उनके साथ बहुत ज़्यादा इंजॉय करती है। तो जो जो एक्टिविटी वो कर रही होती हैं फिर इज़ा को भी वही एक्टिविटी करनी होती है, हालांकि वो भी छोटी है। खैर यहाँ पर जी हमारी जितनी देर में मैं नहाई और बाकी चीज़ें सारी अरेंज की, तो यहाँ पर आलमोस्ट हमारी कढ़ी बन गई थी। थोड़ी सी कंसिस्टेंसी इसकी और मैं थोड़ी करूँगी थिक। वैसे बहुत ज़्यादा मुझे इसकी थिक नहीं करनी, क्योंकि इसमें पकौड़े जब डालते हैं ना तो वो फिर बहुत ज़्यादा थिक हो जाती है, वो अच्छी नहीं लगती। इतनी होनी चाहिए कि अच्छे से खाई जाए। और ये पकौड़े का सामान है जो मैंने बना के रखा है, बस मैं इनको फ्राई करूँगी। और ये वाली जो चीज़ें हैं कुछ मुझे यहाँ से समेटनी है। ये हस्बैंड चीज़ें लेके आए थे, ब्रेड थी, वेजिटेबल्स थी, एग थे, तो इनको मैं बस धो कर रखूँगी। वेजिटेबल्स जो हैं वो मैं हमेशा फ्रिज में धो के रखती हूँ, क्योंकि समटाइम्स ऐसे होता है कि जैसे गाजरें हैं, खीरा है, तो बच्चियाँ अक्सर फ्रिज से निकाल के वो डायरेक्ट खाना शुरू कर देती हैं। तो अगर धुली होती है तो मुझे सुकून होता है कि अच्छा अब ये खा सकती हैं, कोई इशू नहीं है। इसी तरह फ्रूट है, एप्पल्स हैं, कुछ भी है। इवन मैं बनानास भी धो लेती हूँ कि बच्चे उनको जब बाहर से पील ऑफ करेंगे तो ऑफ कोर्स बनानास तो गंदे होते हैं बाहर से, तो इस वजह से मैं उनका बाहर से एक दफ़ा वॉश कर लेती हूँ ताकि बच्चों के जो हाथ हैं ना वो ख़राब नहीं हो। तो बस यहाँ पर मैं सारी वेजिटेबल्स जो हैं वो धो के रख लूँगी। मैंने मैं यही कोशिश करती हूँ कि गाजरें और क्यूकम्बर घर में ज़रूर पड़े हों, क्योंकि बच्चे जो हैं ये बहुत शौक़ से खाते हैं। मैं इनको पील ऑफ करके काट के लंबा लंबा दे देती हूँ, तो ये फिर खाती रहती हैं और टीवी देखती हैं या खेलती रहती हैं। तो इससे ये है कि चलो वेजिटेबल का इंटेक हो जाता है। और क्यूकम्बर और गाजरें तो वैसे भी बहुत अच्छी हैं। तो बस यहाँ पर मैंने वेजिटेबल्स जो हैं वो वॉश कर ली थी और मैं यहाँ पर पकौड़े बना रही थी। साथ साथ आज मेरा इतना दिल कर रहा था ये आइस लोली खाने को, हालांकि मुझे बहुत बुरी लगती है, मैं कभी भी नहीं ये खाती। और मेरे हस्बैंड को और फ़ातिमा को ये बहुत पसंद है। अक्सर जब हम आइसक्रीम खाते हैं तो वो यही खाते हैं, <laughs> लेकिन आज पता नहीं क्यों मेरा दिल कर रहा था कि मैं ये खाऊं। तो मैंने हस्बैंड से कहा, जब वो वेजिटेबल लेने गए थे और दही लेने गए थे, मैंने उन्हें कहा कि आपने आते हुए ज़रूर लेके आनी है। तो बस मैं वो खा रही थी, साथ साथ पकौड़े बना रही थी। और पकौड़े उतने ही बने थे जितने मुझे कढ़ी में चाहिए थे, क्योंकि पहले जब मेरी नई नई शादी हुई थी और हम लोग जल नए नए मूव हुए थे यहाँ पर, तो मुझे बिल्कुल भी पता नहीं चलता था मैंने कितना सालन बनाना है, मुझे कितना बनाना चाहिए दो लोगों के लिए। मैं इतना ज़्यादा बना लेती थी, फिर उसको भुगतते रहते थे दो दो तीन तीन दिन। तो अब लेकिन वक्त के साथ साथ अब मुझे अब बिल्कुल अंदाज़ा हो गया है कि हम कितने लोग हैं, हमें कितना खाना बनाना चाहिए। तो काफ़ी हद तक हाँ अभी ऐसा होता है कि समटाइम्स अगर मेहमान आ जाएं, कुछ ज़्यादा आ जाएं, फिर मुझे अंदाज़ा नहीं रहता कि कितना खाना होना चाहिए। मैं हमेशा कोशिश ये करती हूँ ज़्यादा ही बनाऊँ, बस एक दफ़ा मुझसे कम बन गया था राइस मैंने बनाए तो कम बन गए थे। तो खैर ऐसा लाइफ में होता है, लेकिन ये कि मैं कोशिश ये करती हूँ कि हमेशा ज़्यादा ही बनाऊँ। लेकिन हाँ, घर में बनाने के लिए सब्ज़ी वगैरह मुझे काफ़ी हद तक अंदाज़ा हो गया है कि हम दो लोग हैं तो हमें एक पाव सब्ज़ी हमारे लिए काफ़ी है। और इसी तरह मैं कढ़ी बना रही थी तो भी मेरा अंदाज़ा अच्छा रहा कि इतनी सी बनी कि जितनी हम लोग इजीली खा लें। और पकोड़े भी दो लोट्स में मैंने बनाए थे और पूरा पूरा उसका जो सामान था पकौड़ों का मैंने बनाया वो बिल्कुल पूरा पूरा आ गया था, एक्स्ट्रा बिल्कुल भी नहीं बने। तो खैर पकौड़े मैंने बना लिए थे। अब मैं इनको डालूंगी कढ़ी के अंदर, थोड़ा सा चूल्हा ऑन कर दूंगी। चूल्हा मैंने बंद कर दिया था क्योंकि कंसिस्टेंसी जितनी मुझे चाहिए थी उतनी उसकी हो गई थी, आप देख सकते हैं। तो अभी मैं इसमें जब पकौड़े डालूंगी ना तो पकौड़े भी अपने अंदर काफ़ी सोक कर लेंगे कढ़ी, तो इस वजह से फिर कंसिस्टेंसी मैंने ना नॉर्मल ही रखी थी, बहुत ज़्यादा थिक नहीं रखी थी। अभी ये जब बार बार हम इसको गर्म करके खाएंगे तो ये और भी थिक हो जाएगी, तो इस वजह से इतनी ही ठीक है। आप अपने हिसाब से उसको कर सकते हैं मैनेज, अगर आपको गाढ़ी ज़्यादा पसंद है आप वैसे भी कर सकते हैं। तो पकौड़े मैंने इसके अंदर शामिल कर लिए थे। अब मैं फाइनली तड़का लगा रही थी क्योंकि ज़ीरा मैंने इसके अंदर नहीं डाला था। आ, वैसे तो शुरू में मैंने तड़का लगा लिया था, इसकी कोई इतनी ख़ास ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं फिर भी ऊपर से लगा लेती हूँ, अच्छा लगता है। और वैसे भी मेरे हस्बैंड को तरी बहुत ज़्यादा पसंद है, वो कहते हैं खाने में ज़्यादा सारी तरी होनी चाहिए। हालांकि हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, मुझे भी डर लगता है, और मैं नहीं इतनी तरी खाती, लेकिन उनको बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इस वजह से फिर मुझे खाने में डालना पड़ता है ऑयल ज़्यादा। और बस अब कढ़ी हमारी तैयार है। मैंने तो खाना खा लिया था, हस्बैंड के लिए भी रोटी बना के रखी हुई थी, तो बस वो खाना खा रहे थे और मैं उनके पास बैठी थी, हम गपशप कर रहे थे। आज फ्राइडे था तो इस वजह से वो घर पे थे। अक्सर फ्राइडे को वो घर होते हैं, कोई ख़ास मीटिंग हो तो ही ऑफिस जाते हैं, तो इस वजह से फिर आज उनके साथ काफ़ी टाइम मिल गया। और किचन में भी जब मैं खाना बना रही थी वो पास ही खड़े थे, हम बातें भी कर रहे थे। और ये अजीब सा कॉम्बिनेशन था कढ़ी के साथ एग का, लेकिन उनको खाना था तो इस वजह से फिर मैंने उनको बॉईल कर दिया। खैर उन्होंने खाना खाया, उसके बाद मेरा हो गया था टाइम, क्योंकि मैं पहले खाना खा चुकी थी। तो चाय का शाम का जब भी ज़िक्र होता है तो चाय तो मस्ट होती है और ये तो रूटीन के अंदर एक शामिल ही शामिल है। तो इसी तरह होता है घर में दोपहर के बाद मैं बच्चों को खाना, जब बच्चे स्कूल से आ जाते हैं उनको खाना खिलाती हूँ, ख़ुद खाना खाती हूँ, उसके बाद वो टीवी इंजॉय करते हैं और मैं फिर इस टाइम में अपनी चाय पी लेती हूँ। और शाम से अब दोपहर से ऑनवर्ड जो टाइम होता है ना चार पाँच बजे तक, उसमें मैं फिर थोड़ा सा इंटरटेन होती हूँ। इस टाइम पर मैंने चाय पीनी होती है। इस टाइम पे अगर मैंने कोई एंटरटेन होना है, लाइक कोई ड्रामा देखना है, कोई सीरियल, कोई प्ले या फिर कोई मूवी देखनी है, तो इस टाइम पे मैं देख लेती हूँ। और क्योंकि बच्चों का भी ये टाइम होता है टीवी देखने का, तो फिर मैं भी इसी टाइम में फिर अपनी इंजॉयमेंट भी कर लेती हूँ। इसके अलावा अगर काम करना हो मुझे कोई, जस्ट लाइक कोई एडिटिंग करनी है, वॉइस ओवर करना है, फिर बच्चे टीवी देख रहे होते हैं इसलिए मैं फिर अलग रूम में आ जाती हूँ और फिर मैं वॉइस ओवर कर देती हूँ। फिर अच्छा टाइम होता है वॉइस ओवर करने का, वरना बाद में फिर शोर बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो ये जो टाइम है ना मेरा, इसमें मैंने अपनी काफ़ी एक्टिविटीज़ रखी होती हैं और ये रिलैक्सिंग टाइम ही होता है चार से पाँच बजे तक। उसके बाद फिर मैं बच्चों को पढ़ाना शुरू करती हूँ, होमवर्क करवाती हूँ और उसमें तकरीबन एक से डेढ़ दो घंटे भी लग जाते हैं, तो वो चलता है। और आजकल ये मेरी फेवरेट प्लेस बनी हुई है, मैं इधर ही बैठती हूँ <laughs> पता नहीं क्यों, शायद आजकल मुझे ठंड ज़्यादा लग रही है, तो ये हीटर का जो पास है ना सोफ़ा, मैं उसी पे बैठती हूँ। और यहाँ पर मैंने ये चादर बिछाई होती है। मुझे ये बहुत बुरा कॉन्सेप्ट लगता है कि सोफ़ों पे कवर चढ़ाना और कार्पेट्स पे चादर चढ़ाना, लेकिन ये जो कारपेट है ये वाइट एंड ब्लैक है और ये मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। ये मैंने वाइट एंड ब्लैक कलर का कारपेट दे ले लिया। मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि कभी भी ब्लैक एंड वाइट कलर का कारपेट ना लें, ये बहुत जल्दी जल्दी गंदा होता है, वाइट कलर भी और ब्लैक कलर में भी ना अक्सर बाल चीज़ें बहुत प्रोमिनेंट होती हैं। तो मैंने अब इसके ऊपर चादर बिछाई होती है, क्योंकि चादर से ये होता है कि थोड़ी बचत हो जाती है। और पहले जो जब सिर्फ ज़ैनब फ़ातिमा थी, मेरे पास टाइम और भी ज़्यादा होता था, तो मैं कारपेट्स हर बीस दिन बाद पच्चीस दिन बाद धो लेती थी और स्पेशली गर्मियों में तो धुल ही जाता है और क्योंकि ड्राई भी हो जाता है। और वो कारपेट जो मेरे पास पहले थे वो थोड़े पतले भी थे, ये कारपेट मोटा भी बहुत ज़्यादा है और दूसरा ये कि इसको धोना फिर सूखने के लिए डालना बहुत मुश्किल है, ये नहीं मुझसे धुलता, तो इस वजह से ये कम धुलता है, ऊपर से इसका कलर भी ऐसा है, तो मेरे लिए बहुत प्रॉब्लम है। तो मैंने फिर सोचा कि अपने पसंद नापसंद के अगेंस्ट जाके इसके ऊपर कोई चादर चढ़ा ली जाए तो वो बेटर है। तो खैर चाय वगैरह हमने पी ली थी। उसके बाद बच्चे जो थे वो बस जब अपने बाबा को फ्री देख लेते हैं तो उनको होता है कि बाबा बाबा हमारे साथ या तो भागें या घोड़ा बने, और फिर मेरे हस्बैंड भी उनके साथ काफ़ी करतब करते हैं। मैं ऐसी खेलें नहीं बच्चों के साथ खेलती, मेरा शायद नेचर ही ऐसा है, लेकिन फिर मेरे हस्बैंड जो है ना वो बहुत बच्चों के साथ इस तरह खेलते हैं। तो वो भी जब बाबा को देखती हैं कि बाबा आप फ्री हैं तो वो फिर डिमांड करती हैं कि हमने आपके साथ खेलना है। तो बस यहाँ पर वो खेल रही थी, इंजॉय कर रही थी और मैं इनको देख के इंजॉय कर रही थी। और उसके बाद जब जैसी शाम होती है, आज फ्राइडे था तो फ्राइडे को मैं बच्चों को काम नहीं करवाती, सिर्फ एक फ्राइडे का दिन होता है कि मैं बच्चों को पढ़ाती नहीं हूँ, मैं मैं ख़ुद भी रिलैक्स करती हूँ और बच्चे भी रिलैक्स करते हैं। तो मैं आ गई थी रूम्स में और अब अपने रूम में आके इस टाइम पर मैंने बच्चों को के सोने का और अपने सोने का प्लान बनाना होता है, बिस्तर मैंने ठीक करने होते हैं। और ये जो फ्लीस का ब्लैंकेट है, ये वही फ्लीस का ब्लैंकेट है, हर जगह से अब तो ये मिल जाते हैं, आम लोकल मार्केट्स में भी और ब्रांड्स वगैरह पे भी मिल जाते हैं। ये इतना, मैंने तो लोकल मार्केट से लिया था, ये इतना अच्छा है। और पहले तो मैं ये सोचती थी कि ये जस्ट एसी के लिए है और सर्दियों में बिल्कुल काम नहीं आएगा, जस्ट अ थ्रो वगैरह काम आएगा, लेकिन ये इतना अच्छा है कि मुझे लगता है कि हमारा जो बहुत हैवी ब्लैंकेट है उसकी निस्बत भी ये ज़्यादा अच्छा वार्म करता है। मैं इसको नीचे बिछा लेती हूँ, उसके ऊपर ब्लैंकेट हम लाइक इसको ऊपर ही लेते हैं, लेकिन ब्लैंकेट से नीचे मैं इसको बिछाती हूँ तो इतना वार्म रहता है। पहले ऐसे लगता था सर्दी में कि रात में जब हम बिस्तर के में जिस जगह लेटे हैं लेटे हैं, पाँव थोड़ा सा भी इधर उधर करते थे तो ऐसा लगता था बिस्तर गीला है, लेकिन इसकी वजह से पूरा बिस्तर वार्म रहता है। तो मैं तो इसकी बड़ी वो फ़ैन हो चुकी हुई हूँ। उसके बाद अपना बेड जो है वो मैंने सेट कर लिया था, हीटर मैंने रूम का ऑन कर लेती हूँ इस टाइम शाम में, ताकि जब हम सोएं तो फिर अच्छा रूम वार्म हो जाए। और ये सोफ़ा कम बेड, ये बहुत अच्छी मेरी इन्वेस्टमेंट थी। एक तो ये वेलवेट का है, मुझे पर्सनली वेलवेट के सोफ़े बहुत पसंद हैं, ईजी टू क्लीन होते हैं, ईजी टू मेंटेन होते हैं, ये ख़राब नहीं होते, इन पर दाग नहीं लगते। तो ये बच्चों, हम ज़ैनब फ़ातिमा इसी पे सोती हैं क्योंकि सर्दियाँ हैं, तो इस वजह से मैं उनको रूम में ही सुलाती हूँ और हीटर ऑन करके हम सब एक ही रूम में सो जाते हैं। खैर उसके बाद मैं आ गई थी रात के डिनर की तैयारी करने के लिए। तो यहाँ पर बच्चों को खाने थे क्रैब्स, और जस्ट लाइक पैन केक ही होते हैं, बस पैन केक थोड़े फ्लफ़ी होते हैं, ये थोड़े फ्लैट होते हैं। तो मेरे बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद है। काफ़ी दिन से मैंने बना के नहीं दिए थे, तो फ़ातिमा बहुत ज़िद कर रही थी कि उसको यही खाने हैं। तो खैर मैं उनको ये बना के दे रही थी, ज़ैनब और फ़ातिमा को दिया, और इज़ा को भी मैंने एक छोटा सा बना के दे दिया और अल्हम्दुलिल्लाह उसने खा लिया। मैं फ़र्स्ट टाइम उसने खाया है, पहले ज़ैनब वगैरह से एक आध बाइट ले लेती थी, लेकिन उसको अच्छा लगा और उसकी भूख का टाइम भी था तो उसने भी खा लिया और मैं बड़ी खुश होगी कि चलें अब जब ज़ैनब फ़ातिमा के लिए बनाया करूँगी तो इज़ा के लिए भी एक बना लिया करूँगी। और उसके बाद मैंने अपने लिए और अपने हस्बैंड के लिए रोटी बनाई, हम लोगों ने सब ने बैठ के डिनर किया। और और हम लोगों ने सबने डिनर किया। साथ साथ मैंने किचन को भी समेट लिया था। और गैस इतनी ज़्यादा काम थी, मुझे इतना गुस्सा आता है यहाँ की गैस पे, पता नहीं क्या इशू है कि इसका वॉल्यूम बहुत ज़्यादा देखने में लगता है कि चूल्हा बहुत तेज़ है, लेकिन उसकी हीट नहीं होती प्रॉपर। तो पता नहीं ये क्या इशू है। जब से हम इस घर में आए हैं तकरीबन दो साल हो गए हैं, ये इशू रहता ही रहता है। सिर्फ सर्दियों में नहीं, गर्मियों में भी यही होता है। चूल्हे को बहुत तेज़ करना पड़ता है और कुकिंग का जो टाइम है वो भी ज़्यादा लग जाता है। एक अंडा भी बनाना हो तो अगर एक अंडा एक मिनट में बन जाता है तो इसमें तकरीबन दो से तीन मिनट लग जाते हैं। पता नहीं क्या इस गैस का इशू है। खैर, रोटियां मैंने बना ली थी, बच्चों के लिए क्रैप्स बना लिए थे। उसके बाद मैंने जो स्लैब्स वगैरह होती हैं वो साथ साथ ही मैं क्लीन कर लेती हूँ। जैसे ही लास्ट रोटी मैं तवे पे डालती हूँ तो मैं अपना जो भी रोटी बनाने का की चीज़ें होती हैं उनको साथ साथ समेटना शुरू कर देती हूँ और स्लैब भी साफ़ साफ़ कर लेती हूँ, ताकि फिर अगर खाना खाते हुए थोड़ा टाइम भी लग जाए या हम बैठ जाएँ, बातें शातें करने लग जाएँ, तो एटलीस्ट किचन जो है वो फिर उसमें वो आटा वगैरह और जो स्लैब है वो क्लीन रहनी चाहिए, गंदी ना लगे। तो बस यहाँ पर वो सब कुछ कर रहे हैं और साथ में बस रोटी भी बन गई थी और अब हम बस खाना खाएंगे। ये है जी इज़ा का छोटा सा <laughs> क्रैप या पैन केक कह लें, तो बस ये भी बन गया था और मैंने उसको दिया और उसने माशाल्लाह अब तो वो अपने हाथ से थोड़ा थोड़ा खाना शुरू कर देती है, करना शुरू हो गई है। और मैं भी उसको दे देती हूँ कि ठीक है, कुछ गिराएगी कुछ खाएगी तो उसमें एक हैबिट जो है वो डेवलप होगी। तो खैर खाना वगैरह खाने के बाद मैं आ गई थी दोबारा से किचन में और मैंने सोचा कि थोड़े से ही बर्तन हैं, जल्दी जल्दी से इनको क्लीन कर लिया जाए। अगर थोड़े बर्तन हो उनको क्लीन करना ज़्यादा आसान होता है बजाय इसके कि हम जमा कर लें, लेकिन इसमें मेरे शाम के चाय वाले भी बर्तन हैं। ठीक है, आपको साथ साथ बर्तन को साफ़ कर लेना चाहिए, इससे आपका काम बच जाता है। लेकिन मैं इस तरह नहीं करती कि हर वक्त ही किचन में घुसी रहूँ, क्योंकि ज़ाहिर बात है कि हम लोगों ने और भी काम करने होते हैं। As a mother, as a wife हमारी और भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं। तो मैं इस तरह करती हूँ कि चाय के शाम के या बच्चों ने अगर कोई स्नैक्स वगैरह खाए हैं उसके और रात के बर्तन फिर इकट्ठे धो लेती हूँ। इस तरह ये होता है कि आपको ये नहीं है कि हर आधे घंटे बाद, हर दो घंटे बाद आपको किचन में जाना ही जाना है। और ठीक है, जब आप रात के बर्तन धोने लगे तो शाम की चाय के भी थोड़े से बर्तन साथ में धुल जाते हैं, तो कोई ऐसा इशू नहीं होता। वैसे भी हमारी फैमिली छोटी है तो ऐसा इतने ज़्यादा बर्तन भी नहीं होते। तो इस तरह ये होता है कि काम भी हो जाता है और काम को ना वैसे ही आसान ही बनाना चाहिए, मुश्किल नहीं कि आप एक बर्तन भी धोने वाला है तो आप उसको धो के तो फिर रखें। इस तरह ये होता है कि आपका फिर टाइम बहुत लग जाता है किचन में। तो इस वजह से मैं फिर अक्सर ऐसे होता है, समटाइम्स तो ये भी होता है कि मैं नाश्ते के और लंच के भी इकट्ठे धो लेती हूँ, जब कभी तबीयत इतनी अच्छी ना हो या मूड अच्छा ना हो, तो बस ये इसी तरह चलता है। खैर रात के बर्तन बहुत कम थे और चाय के भी जो शाम के थे वो भी मैंने धो लिए थे। उसके बाद किचन को अच्छे से मैंने क्लीन कर लिया था। स्लैब्स तो मैंने तभी साफ़ कर ली थी जब मैं रोटी वगैरह बना रही थी। उसके बाद बर्तन धोने के बाद मैंने ये वाला जो वॉशिंग एरिया है ये अच्छे से क्लीन कर लिया था, टैब अच्छे से क्लीन कर ली थी, सिंक अच्छे से, दिन में दो दफ़ा तो ये काम होता ही होता है। टैब हाँ दिन में एक दफ़ा मैं साफ़ करती हूँ, लेकिन सिंक जो है वो तो दो दफ़ा मस्ट है कि वो साफ़ होता है। और आजकल वैसे भी गीज़र वगैरह का पानी यूज़ कर रहे हैं तो टैब जो है ना बड़ी गंदी हो जाती है, अजीब सी लाइक उसमें अजीब सा वो रस्टी सी और अजीब सी हो जाती है। खैर उसको मैंने अच्छे से जो स्टील वाली हमारा स्क्रबर टाइप होता है ना उसके साथ अच्छे से क्लीन कर लिया था। और सिंक वगैरह साफ़ करके तो जो काउंटर ये टॉप था इसको भी मैंने अच्छे से टावल से वाइप करके तो बस मेरा जो किचन था वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गया था। किचन क्लीन करने के बाद मैं शाम के टाइम ऐसा होता है कि एक दफ़ा पूरे घर में चक्कर लगा लेती हूँ कि जहाँ जहाँ अगर कोई बर्तन पड़े हैं या फिर कोई टॉयज़ वगैरह बिखरे हुए हैं या कोई कपड़े बिखरे पड़े हैं तो उनको ज़रा समेट लूँ। और बच्चे ऑफ कोर्स लिविंग एरिया में सारा टाइम गुजारते हैं तो वहाँ पर उन्होंने कुशन्स वगैरह इधर उधर फेंके होते हैं या ज़मीन पे समटाइम्स लेटे होते हैं हीटर के पास, तो कुशन्स रख के तो वो फिर लेट जाती हैं बच्चियाँ। तो मैं फिर उनको सेट वगैरह करके तो फिर अपना जो अपने रूम की तरफ चली जाती हूँ सोने के लिए। और समटाइम्स ऐसे भी होता है कि शाम के टाइम मैं अगर कपड़े बाहर कहीं फैलाए हुए हैं तो वो फिर मैं उनको सर्दियों में एटलीस्ट अंदर कर देती हूँ। गर्मियों में थोड़ा पड़े भी रहें कभी तो मुझे इतना फ़िक्र नहीं होती, लेकिन मौसम की वजह से सर्दियों में मुझे फिर उसको अंदर करना पड़ता है तो मैं अंदर ही कर देती हूँ स्टैंड जो है। और ताकि कब, क्योंकि बारिश का कोई पता नहीं होता और आजकल तो सारा दिन ही बादल बने रहते हैं और ऐसा लगता है कि जैसे बारिश हो जाएगी। रात में भी यही सीन था, ऐसा लग रहा था बारिश हो जाएगी लेकिन हुई नहीं। तो खैर ये जो मेरी एक्टिविटीज़ हैं ये शाम के टाइम की होती हैं। कपड़े अगर बाहर मैंने फैलाए हुए हैं तो उनको अंदर करना ही करना है और एक दफ़ा जो मेन डोर है वो चेक करना ही करना है। तो इस तरह के छोटे मोटे काम हमारे जो हैं वो तो चलते रहते हैं हाउस वाइफ्स के। तो बस ये लिविंग एरिया में मैं आ गई थी, कुशन्स वगैरह को सेट किया, यहाँ पे कुछ बर्तन पड़े थे वो उठाए और कुछ टॉयज़ पड़े हुए थे वो उठा के तो फिर मैंने उनको प्रॉपर प्लेस पे रखा और बच्चों को सोने के लिए कहा। फ्राइडे को वैसे तो जो जितने भी इवन वीकेंड भी है तो मैं बच्चों को यही कहती हूँ कि जल्दी सो जाएं क्योंकि रूटीन जो है ना वो ख़राब नहीं होनी चाहिए। तो इस वजह से मैं इनको वीकेंड्स और फ्राइडे को भी जल्दी सुला देती हूँ, हालांकि नेक्स्ट डे स्कूल नहीं जाना होता, लेकिन आज बस ना हमें खेलते और किचन का मुझे काम करते हुए और खाना भी थोड़ा लेट हो गया तो उस चीज़ों में आज थोड़ा टाइम लेट हो गया। अदरवाइज़ हमें कभी भी इतना टाइम नहीं होता। मैं नौ साढ़े नौ बजे तक बच्चों को सुला देती हूँ क्योंकि ये सोएंगे तो <laughs> मैं भी रेस्ट कर पाऊँगी, क्योंकि मैं सुबह से उठी होती हूँ और मैं दिन में कोई नैप नहीं लेती। तो अभी हो गए थे तकरीबन सवा दस का टाइम।
और मैं इनको साढ़े नौ बजे तक एटलीस्ट सुला देती हूँ। तो बस अब फिर मैं इनको डांट रही थी कि आप लोग सो जाएँ और मैं ख़ुद भी सोने के लिए बिल्कुल रेडी थी। और हस्बैंड जो हैं वो अपना ऑफिस में बैठ के काम करते रहते हैं और कभी आ भी जाते हैं रूम में, जब उनको वहाँ ठंड लगती है तो फिर वो रूम में आ जाते हैं और रूम में बैठ के फिर वो काम कर लेते हैं, क्योंकि बच्चे उनको पता होता है कि अब सो गए हैं तो मैं फिर रूम में जाके अपना काम ईजिली कर सकता हूँ। तो बस ये थी मेरी आफ्टरनून से नाइट तक की रूटीन। आई होप कि आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा हो। Thank you so much for watching this video. Take care. अल्लाह हाफिज़।